Hello everyone and welcome back to my channel. और कैसे आप सब? जैसे कि हम सबको पता है कि त्यौहार का सीज़न स्टार्ट हो चुका है, तो मतलब हमारे घर में गेस्ट तो एक के बाद एक के बाद आते ही रहते हैं। तो हर किसी को लगता है कि हम बाहर से मिठाई ले आए, पर बहुत लोगों को रहता है कि हम घर में कुछ बढ़िया सा बनाएं। तो आज मैं उन लोगों के लिए एक बहुत ही ईजी और एकदम टेस्टी रेसिपी लेकर आ चुकी हूँ। इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा ईजी है और बहुत ही झटपट भी बनकर तैयार हो जाएगी। तो जो आज की हमारी रेसिपी है वो है custard sevai, और ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो आप एंड तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये तो भाई सबको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ एक पैन में मैंने दो बड़ा चम्मच घी ले लिया है। इसके बाद इसमें मैं आधा कप सेवई डाल रही हूँ और इनको मैं अच्छी तरीके से रोस्ट कर लूँगी। हमें इन्हें रोस्ट तब तक करना है जब तक इनका जो कलर है ना वो इस तरीके से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, तब तक हमें रोस्ट करना है। फिर इसे हम पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद एक और पैन मैंने यहाँ पे लिया है और इसमें मैं एक कप दूध डाल रही हूँ। फिर इसको मैं लगातार चलाती रहूँगी जब तक हमारे इसमें एक उबाल ना आ जाए। तो बस हमें एक उबाल आना है, उसके बाद हम और चीज़ें इसमें डालेंगे। फिर यहाँ पे मैंने एक चौथाई छोटा चम्मच केसर डाला है। अगर आपके पास केसर ना हो तो आप इसमें थोड़ा सा येलो फूड कलर भी डाल सकते हैं। फिर उसके बाद इसको अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे और पाँच मिनट तक के लिए हम पका लेंगे। उसके बाद अब जो हमने रोस्ट करी थी हमारी सेवई, मैंने वो इसमें डाल दी है और इसको अब अच्छी तरीके से मिला लीजिए। सब कुछ अच्छी तरीके से मिल जाने के बाद इसमें हम मिठास देने के लिए यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप चीनी का इस्तेमाल करा है। आप इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा आप अपने अनुसार कर सकते हैं। फिर इसे मैं सात मिनट तक के लिए बॉईल करूँगी या फिर जब तक हमारी जो ये सेवई है ना ये पूरी तरीके से पक नहीं जाती। अब यहाँ पे मैंने एक छोटा बाउल लिया है और इसमें मैं दो बड़ा चम्मच custard पाउडर डाल रही हूँ और एक चौथाई छोटा कप मैंने यहाँ पे दूध लिया और अब इन दोनों को अच्छी तरीके से मैं मिला लूँगी तब तक जब तक हमारा ये एकदम लम्प फ्री होकर हमारा custard ना बन जाए। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी इसमें लम्प्स नहीं है। अब जो हमारी सेवई पक रही थी उसको मैं एक बार अच्छी तरीके से चला लूँगी और उसके बाद जो हमने custard तैयार करा था custard स्लरी, वो थोड़ा-थोड़ा करके आराम से मैं डालूँगी और इसे चलाती रहूँगी और मैं तब तक पकाऊँगी जब तक जो हमारा दूध है वो गाढ़ा नहीं हो जाता और एकदम अच्छी तरीके से क्रीमी नहीं हो जाता। बस हमें इसी कंसिस्टेंसी तक ही इसे पकाना है, इससे ज़्यादा आप मत पकाइएगा वरना फिर वो गाढ़ा हो जाएगा और वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा खाने में। अब इसे मैं पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए रख दूंगी। जब ये हमारा जो मिल्क है ये एकदम रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा फिर उसके बाद इसे रेफ्रिजरेट करिए दो घंटे के लिए। अब यहाँ पे जब तक वो थोड़ा ठंडा हो रहा है मैंने चिया सीड्स को 20 मिनट तक के लिए पानी में भिगो के रख दिया था। फिर यहाँ पे मैंने एक ग्लास लिया और उसमें मैंने बॉटम में चिया सीड्स डाल दिया है।
अब हम इस ग्लास को एक चौथाई भरेंगे अपनी जो हमारी custard sevai तैयार हुई है। फिर इसको थोड़ा सा और सजाने के लिए यहाँ पे मैंने पहले बीच में थोड़ी सी टूटी फ्रूटी और चेरी डाली है। ये एकदम ऑप्शनल है, आप जिस भी तरीके से खाना चाहें उस तरीके से खा सकते हैं। अब फिर मैंने अब इस पूरे ग्लास को पूरी तरीके से custard sevai से भर दिया है। अब इसे ऊपर और अच्छी तरीके से कलर और अच्छा दिखने के लिए मैंने ऊपर थोड़े पिस्ता, थोड़े से टूटी फ्रूटी, थोड़े से मेरे पास चेरी थी और बेरीज़ भी थी जो सूखी हुई आती है वो डाल दिया है और यह हमारा एकदम बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। ये खाने में भी इतना ही डिलीशियस था और आप देख सकते हैं कि कितनी जल्दी बनकर भी तैयार है। तो इस फेस्टिव सीज़न में आप भी ये मेरी रेसिपी ट्राई करिए और अगर आपको पसंद आए तो हमारे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा। तो आई होप आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलेगा। Bye bye.